तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का CAREER DEFINER यूट्यूब चैनल पे और आज के इस धमाकेदार सेशन में मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही पावरफुल अपडेट लेके आया हूं जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले सभी एग्जामिनेशंस के लिए। सभी एग्जामिनेशन से मेरा मतलब बड़ा साफ है कि अभी कुछ दिनों पहले आपके पास सिर्फ और सिर्फ आरआरबी पीओ और क्लर्क एग्जामिनेशन ही लाइंड अप था, बट बहुत ही जल्द आपको आईबीपीएस पीओ और क्लर्क के भी नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलेंगे, जिसके तहत उसके तुरंत बाद आपके आईबीपीएस पीओ और क्लर्क एग्जामिनेशन भी लाइंड अप हो जाएंगे। यानी कि अब एग्जामिनेशन का सफर चालू हो चुका है और कुछ ही दिनों में आपको फिर अगेन एसबीआई का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मतलब वंस ये एग्जामिनेशन का सिलसिला चालू हो गया तो आपको बीच में कभी भी समय नहीं मिलेगा कोई नया चीज को अपने आप में समाने के लिए। इसीलिए हम सारे एजुकेटर्स आपको हमेशा से बोलते हैं कि जब तैयारी करते हैं तो इस बैंक एग्जामिनेशन में प्री और मेंस दोनों को क्लियर करने के बाद ही सिलेक्शन मिलता है, तो दोनों की तैयारी एक साथ चलनी चाहिए। तो आपके इस तैयारी में जान डालने के लिए मैं आप लोगों के लिए एक मेंस का जबरदस्त सा कोर्स, निश्चय कोर्स लेके आया हूं और वो कोर्स आपका कैसे चलेगा, कहां चलेगा और पर्टिकुलर क्या-क्या चीजें हम उसमें कवर अप करेंगे, वो सब कुछ इस छोटे सेशन में मैं बारीकी में डिस्कस करने वाला हूं। लेकिन जब बात आती है मेंस लेवल के क्वांट की, तो यहां पे सिंपल दो सेक्शन होते हैं, लेकिन उसके अंदर के बाइफर्केशन बड़े कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। सिंपल से मेरा मतलब है एक सबहेडिंग लगा दो डेटा इंटरप्रिटेशन का, एक सबहेडिंग लगा दो आपके Arithmetic का। यहां पे आपके डेटा इंटरप्रिटेशन और यहां पे आपके Arithmetic के अलावा अगर कोई तीसरा पार्ट है स्पीड में, वो सिर्फ आपको क्लरिकल मेंस में देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं ना, नहीं, नंबर सीरीज आपको पीओ मेंस में मिलेगा, एक्सट्रीमली सॉरी। लेकिन जो आपका क्वाड्रेटिक है और जो आपके सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन है वो सिर्फ और सिर्फ आपका क्लरिकल मेंस तक ही लिमिट रहेगा, सीमित रहेगा। तो मैं यहाँ पे थोड़ा ज्यादा आपको पीओ मेंस के ओर इंक्लाइन कर रहा हूं क्योंकि सीखने लायक चीजें ज्यादा इसमें रहते हैं। क्लरिक अगर आप इन चीजों को सीख जाए तो क्लरिकल मेंस वाले चीजें तो अपने आप ही बन जाएंगे। तो सबसे पहले इन दोनों के अंदर जो सब क्लासिफिकेशन है मैं उसके बारे में एक बार आपको धागा खोल के दिखाना चाहता हूं। जब भी आपका Arithmetic का कोई सवाल आता है तो वो पहले आपका सिर्फ और सिर्फ वर्ड प्रॉब्लम्स के फॉर्म में आ रहा था, लेकिन आजकल बढ़ते और चेंज होते हुए ट्रेंड के साथ ये आपका कभी कैसलेट के फॉर्म में देखने के लिए मिलता है, तो कभी डेटा सफिशिएंसी। पहले डेटा सफिशिएंसी भी आता था और क्वांटिटी भी आते थे, लेकिन कम मात्रा में आते थे, और Arithmetic वर्ड प्रॉब्लम्स थोड़े ज्यादा मात्रा में आते थे। बट अब ये चीजें प्रोपोर्शन जो है, रेशियो जो है वो चेंज हो चुका है। अब पूरा का पूरा पेपर डेटा सफिशिएंसी और क्वांटिटी कंपैरिजन से भरा हुआ होता है और ये थोड़े लॉजिकल और कॉन्सेप्चुअल चीजें हैं और ये आपको भी पता है। साथ ही साथ आपको फिलर्स वाले नए किस्म के सवाल और भी बहुत से वैरायटी, जैसे कि डेटा रिडंडेंसी हो या फिर आपके मल्टीपल आंसर बेस्ड क्वेश्चन हो, इनमें से क्या हम फाइंड कर सकते हैं, इनमें से कौन सा चीज फाइंड नहीं कर सकते, तो ऐसे करके आपको बहुत से लेटेस्ट पैटर्न के सवाल भी देखने के लिए मिलते हैं। ये पूरा का पूरा Arithmetic सेक्शन खत्म होने के बाद भी Arithmetic है सर कहां? अगर मैं डेटा इंटरप्रिटेशन की बात करूं तो सबसे प्यारा डेटा इंटरप्रिटेशन जो खासकर पीओ मेंस में आपको देखने के लिए मिलता है वो लॉजिकल डेटा इंटरप्रिटेशन है, जहां पे एक हल्के फुल्के लॉजिक के साथ वो डीआई बनता है। उस लॉजिक को एक बार आपने डिकोड किया तो डीआई आपका जल्द ही खत्म हो जाएगा, और अगर आप उसके लॉजिक को नहीं ढूंढ पाए तो आप बैठे रह जाएंगे। तो वो लॉजिकल डीआई बहुत से आपके अनलिमिटेड वेराइटीज के होते हैं, बट हम उसमें से जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पार्ट्स है वो कवर अप करेंगे। कैसे बताऊंगा आपको। लॉजिकल कैसलेट, और साथ ही साथ लॉजिकल कैस्टलेट भी वही है, जैसे डेटा इंटरप्रिटेशन में ग्राफिकल पार्ट होता है, यहाँ पे थोड़ा वर्बल लैंग्वेज में थोड़ा ज्यादा वो एक्सटेंड करता है। और साथ ही साथ आपका Arithmetic डेटा इंटरप्रिटेशन, मतलब अगर आपने ध्यान दिया हो तो आपके Arithmetic के इतने टाइप के क्वेश्चन खत्म होने के बाद भी वो Arithmetic डीआई, मतलब कभी time and work based DI दे रहा है, तो कभी आपको मिक्सचर बेस्ड कैस्टलेट दे रहा है, तो कभी आपको प्रोबेबिलिटी बेस्ड डीआई दे रहा है, कभी मेंसुरेशन बेस्ड डीआई दे रहा है, ऐसे करके आपको Arithmetic टॉपिक से डेटा इंटरप्रिटेशन भी बना सकता है। और अभी आपका जो ट्रेंड ऐसा चेंज हुआ है कि आप ये नहीं बता सकते, पहले तो हम इतना कम से कम थे कि पूरा पेपर में आधा आधा होता था, लेकिन अभी पूरा का पूरा पेपर कभी Arithmetic के ऊपर बन जाता है तो पूरा का पूरा पेपर कभी डीआई के ऊपर बन जाता है। तो हमें दोनों चीजों के ऊपर कमांड हासिल करना है। अगर हम किसी एक चीज के ऊपर रिलायबल रहे और हमारा नसीब खराब और पेपर में दूसरे पार्ट से ही आपका पूरा का पूरा पेपर आ गया, तो वो पेपर हमारा तबाह हो सकता है। तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए हम दोनों चीजों को कवर अप करने वाले हैं इस निश्चय कोर्स में, जो निश्चय कोर्स आपका mains level quant for bank exams 2023 के लिए काफी खूबसूरत तरीके से डिजाइन किया गया है। क्योंकि इसमें मैं क्या पढ़ाने वाला हूं ये ध्यान से देखिएगा। इसमें आपके वन एंड हाफ आवर्स के लेक्चर होंगे और ये जो वन एंड हाफ आवर्स के लेक्चर होंगे ना, उसमें हम क्वांट का एक मेंस का सेट डिस्कस करेंगे। अब देखो मेंस के सेट से अगर आप बोलोगे कि 35 क्वेश्चन, तो ये डेढ़ घंटे में तो संभव नहीं है। तो हम कितने क्वेश्चन का सेट लेंगे वो पहले दो क्लासेस में हमें आइडिया लग जाएगा हम कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस कर रहे हैं। उसके ऊपर बेस करके मैं आपको हर दिन जो भी मेंस का सेट लेके आऊंगा उसमें आपके लिए डीआई भी रखा जाएगा और उसमें आपका Arithmetic भी रखा जाएगा। And for your kind information, जो Arithmetic रखा जाएगा उस Arithmetic में data sufficiency भी रहेगा, क्वांटिटी भी रहेगा, रिडंडेंसी भी रहेगा, फिलर्स भी रहेगा, लेटेस्ट पैटर्न के जितने पॉसिबल वैरायटी वो सब एक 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 करके रहेंगे और साथ ही साथ आपका डीआई भी रहेगा। तो मतलब एक ही क्लास में आपका, और हाँ सारे के सारे आपके मिसलेनियस होंगे टॉपिक वाइज, मतलब ऐसा पर्टिकुलर नहीं कि आज पूरा क्लास परसेंटेज के ऊपर डिपेंड है ना, वो रैंडम वैरायटी से कभी परसेंटेज से एक क्वेश्चन, फिर आपका कंपाउंड इंटरेस्ट से एक क्वेश्चन, फिर आपका रेशियो प्रोपोर्शन से एक क्वेश्चन, मिक्सचर से एक क्वेश्चन, टाइम एंड वर्क से एक क्वेश्चन, टीएसडी से एक क्वेश्चन, बोट एंड स्ट्रीम से, ऐसे करके मिक्स्ड सेट रहेगा। मतलब एक सेट में आपका पूरा का पूरा हम सारे के सारे Arithmetic टॉपिक्स को टच करके जाएंगे, मतलब डे टू डे बेसिस पे आपका रिवीजन हाई लेवल पे होता रहेगा। और जो आप बोलते हो ना कि कॉन्सेप्ट भूल जाते हैं, याद नहीं रहता, तो ये चीज उस कॉन्सेप्ट को रिटेन करने में आपको काफी ज्यादा मदद करेगा और बहुत कुछ आपको नया सीखने के लिए मिलेगा इस कोर्स से। ये कोर्स आपका अनअकैडमी पे लाइव होगा और वो कब लाइव होगा? ये कोर्स आपका लाइव होगा 29 जून यानी कि कल, और वो भी क्लास का टाइम रहेगा 7 पीएम पे, 7 टू 8:30। और ये क्लासेस आपके अल्टरनेट डेज पे चलेंगे। अल्टरनेट डेज पे चलने से क्या है, एक दिन आप पढ़ के दूसरे दिन उसका रिवीजन थोड़ा दे सकते हो, क्योंकि आप ऐसा ना हो कि खाली पढ़ते ही जाओ और भूलते ही जाओ। तो ये आपके अल्टरनेट डेज पे मैं क्लासेस चलाऊंगा। Mains level arithmetic and DI mix set 1 2 3 4 करके ये अल्टरनेट डेज आपका चलेगा, Monday Wednesday Friday, Monday Wednesday Friday. और इसमें मैंने अभी के लिए आपके दस लेक्चर्स ही डिजाइन किए हैं। और इस कोर्स को खत्म करने के बाद आपके डिमांड को देखते हुए क्या करना चाहिए, लेवल बढ़ाना चाहिए या खाली डीआई लाना चाहिए, खाली Arithmetic में, तो जो भी आपके डिमांड्स होंगे उसके ऊपर काम करके हम अपना अगला कोर्स स्टार्ट करेंगे। सात बजे अगर आपको लग रहा है कि मेंस का सिर्फ एक ही कोर्स अभी हमने सारे नोटिफिकेशन के बाद चालू किया तो आपका ये गलतफहमी है। पूरे साल भर पिछले तीन महीने से मैंने क्या-क्या मेंस का कंप्लीट किया हुआ है वो मैं आपको दिखा दूं। पहले मैंने juggernaut course on mains level logical and latest pattern data interpretation, इसमें सारे किस्म के जो लेटेस्ट ग्राफ्स है और जितने किस्म के लॉजिकल आपके डीआई बन सकते हैं, चाहे games and tournaments based question हो, मिनिमम मैक्सिमम टाइप क्वेश्चन हो, कुछ भी वेराइटी वेराइटी के टाइप्स के स्कैटर ग्राफ, बबल ग्राफ और सनबर्स्ट, सब कुछ कवर किया हुआ है। फिर हमने एक और कोर्स भी कंप्लीट किया है जहां पे हमने course on mains level arithmetic data interpretation complete किया, वो भी टॉपिक वाइज। हर एक टॉपिक मतलब परसेंटेज से लेकर प्रोबेबिलिटी तक हर एक टॉपिक से दो दो डीआई हमने कवर अप किए हैं इस कोर्स में। फिर आपको खाली डीआई ऐसा ना लगे कि चीजों के खाली डीआई ही पढ़ रहे हैं, तो आपको मैंने course on mains level arithmetic topic wise करवाया, जहां पे परसेंटेज से लेकर प्रोबेबिलिटी तक जितने आपके वर्ड प्रॉब्लम्स, data sufficiency ऐसे क्वेश्चंस हो सकते हैं उन सबको टॉपिक वाइज करवाया। टॉपिक वाइज से ज्यादा इफेक्टिव होता है चीजों को रिटेन करने के लिए मिक्स्ड। तो उसके बाद मैंने juggernaut course on mains level data sufficiency quantitative filler latest press problems आपको करवाया, जो कि अभी चल रहा है, जिसका आज आपका लास्ट क्लास है। और इस लास्ट क्लास के बाद हम कल स्टार्ट करने वाले हैं अपना ये वाला जो फ्रेश कोर्स है, जो कि है NISCHAY course on mains level quant for bank exams 2023। आप सभी को मेरा वादा है कि अगर आपने इस कोर्स को कंटिन्यू किया तो आपको मेंस में एग्जामिनेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि हम पूरे कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के साथ ही इन टॉपिक्स को कवर अप करेंगे सारे के सारे। तो प्री का क्लास आपका प्लस पे 12 बजे चलेगा, मेंस का क्लास आपका इवनिंग 7 पीएम पे चलेगा। तो कंप्लीट प्री प्लस मेंस की तैयारी आपका प्लस पे हो रहा है। अगर आप प्लस का सब्सक्रिप्शन लेके आके पढ़ना चाहते हो तो बिल्कुल आज आपका 28 जून लास्ट डेट है इस कोर्स को अवेल करने का, जहां पे आपको 41% तक का ऑफ देखने के लिए मिल रहा है आपके ब्लैंक एग्जाम के सब्सक्रिप्शन पे। और उस 41% के ऑफ को अवेल करने के लिए जो रेफरल कोड आपको इस्तेमाल करना है वो है सी डी लाइव, यानी कि career definer followed by live. इससे आपको आपका मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा और दो महीने का वैलिडिटी एक्सटेंशन भी मिल जाएगा। और इसी एक सब्सक्रिप्शन फी पे करके आप सिर्फ मेरे ही नहीं बल्कि जितने भी एजुकेटर्स के जो भी कोर्सेस अनअकैडमी प्लस के प्लेटफॉर्म में चल रहे हैं उन सबको आप एक्सेस कर सकते हो। ये मेरे सारे कोर्सेस है, मेरे कोर्स डिटेल मेरे प्रोफाइल पे मिल जाएगा। प्रोफाइल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे डाल रखा है, वहां जाके क्या-क्या कोर्सेस मेरे खत्म हो चुके हैं, क्या-क्या कोर्स आने वाले हैं, उसके बारे में भी आप जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। तो आप सभी के साथ क्लास में मुलाकात होगा। उम्मीद करता हूं ये छोटा सा अपडेट आपको अच्छा लगा होगा। और साथ ही साथ जितने लोग हमारे साथ यूट्यूब फैम यूट्यूब पे जुड़े हुए हैं, यूट्यूब पे भी मैं अल्टरनेट डेज पे आपका अभी मेंस के क्लासेस चालू करूंगा। पहले मैं एक बार मैंने ट्राई किया था, लेकिन आपका उस टाइम पे कोई नोटिफिकेशन नहीं था और यूट्यूब में ज्यादा बच्चे थोड़ा डिपेंडेंट ज्यादा प्री के ऊपर रहते थे, इसीलिए मैंने इस चीज को बंद किया था उस टाइम पे, क्योंकि आपका बिल्कुल भी उसमें रिस्पॉन्स बहुत अजीब था सही में, क्योंकि इन प्लस के क्लासेस में आप देखेंगे कितने ज्यादा तादाद पे हमारे साथ बच्चे जुड़ते हैं। तो अगर आप सच में एक अच्छे तादाद में मेरे साथ यूट्यूब पे भी जुड़ोगे तो कसम से मैं आपके लिए हर अल्टरनेट डे, जैसे मैं तो अपना पूरा बेस्ट दे रहा हूं, हर दिन तीन तीन घंटे के मैं फ्री क्लासेस ले रहा हूं। अगर आपको तीन नहीं घंटे के हिसाब से तो मैं हर दिन साढ़े चार घंटे के फ्री क्लासेस लेता हूं। रात के नौ से बारह लगभग ढाई से तीन घंटा और चार से साढ़े पांच डेफिनेटली आपका एक मॉक टेस्ट। तो मैं ये भी तो आपके लिए कर ही सकता हूं, लेकिन उसमें मुझे चाहिए आपका सपोर्ट। अगर आप ही लोग ये क्लासेस अटेंड नहीं करोगे तो मैं और किस लिए करूंगा, किसके लिए करूंगा। आप अभी क्लासेस अटेंड कर रहे हो प्री का, मैं बढ़िया से करवा रहा हूं। आप अगर इसमें इंटरेस्ट दिखाएंगे तो मैं इसमें भी करवाऊंगा। तो बस मुझे चाहिए आपका सपोर्ट, आपको चाहिए मेरा सपोर्ट। तो ये एक जो कॉम्बिनेशन है इसको कभी भी टूटने ना दीजिएगा। इसी कॉम्बिनेशन से ही आपका सिलेक्शन होगा, इतना मेरा आप सभी से वादा है। तो यूट्यूब पे भी मैं आपके जुलाई फर्स्ट से हर अल्टरनेट डे पे आपका मेंस का क्लास भी चालू कर दूंगा, ताकि आपको ना लगे कि सिर्फ चीजें प्लस पे चल रहे हैं मेंस का। तो बस यही कह के आज के सेशन को मैं एंड कर रहा हूं। Love you all, tata bye, take care, God bless you all, thank you so much, have a nice day.